लीजिए, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ ब्रेड की बहुत ही टेस्टी मिठाई जो कि कम खर्चे में और झटपट बन करके तैयार हो जाएगी। तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है फ्रेंड्स, तो देखते रहिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं अंशु आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल anshu ka pakwan में। फ्रेंड्स, अगर आप सभी को मेरी मेहनत और मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए रेसिपी की शुरुआत कर लेते हैं।
मैं यहाँ पे ब्रेड के स्लाइस ले ली हूँ। तो मैंने यहाँ पे ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल किया है, आप जो भी ब्रेड खाते होंगे वही ब्रेड लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे पाँच स्लाइस ले लिए हैं ब्रेड के। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ब्रेड की स्लाइस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें से ये सारे ब्रेड को साइड करके एक ब्रेड छोड़ दी हूँ प्लेट में और इसके एजेस को हमें कट कर लेना है। बिल्कुल इस तरह से जो साइड में ब्राउन पार्ट्स हैं ना ब्रेड के, उसे हमें चारों साइड से कट कर लेने हैं। बिल्कुल इस तरह से बनाइएगा। अगर इस होली पे आप इस ये रेसिपी को बना लिए ना तो गुजिया और मालपुआ तो बनाना भूल ही जाइएगा फ्रेंड्स। बहुत ही आसान तरीके से ये मिठाई बनकर तैयार होती है। तो चलिए, मैंने यहाँ पे ब्रेड के सारे एजेस को कट कर लिए हैं। अब इसके जो ये हमने साइड के जो पार्ट्स काटे हैं, इसे आप क्रम्स बना के रख सकते हैं, इसे आप यूज़ कर सकते हैं बाद में। तो चलिए, उसमें से एक स्लाइस हमें ले लेना है और इसके भी हमें बीच से इस तरह से कट करके चार भाग में इसे भी हमें काट लेना है। बिल्कुल इस तरह से काटिएगा फ्रेंड्स, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा वीडियो को। बहुत ही टेस्टी और बिना मेहनत के ये मिठाई बन करके तैयार होने वाली है। तो देखिए, बिल्कुल इस तरह से हमें क्यूब्स में कट कर लेने हैं ब्रेड को। अब हमें इसे कर लेना है फ्राई। तो चलिए, मैंने यहाँ पे ऑयल को रख दिया था गर्म होने। ऑयल जब गर्म हो जाए तो फ्लेम को कर दीजिएगा low to medium. Low to medium flame पे सारे ब्रेड के क्यूब्स को डालिए और फटाफट से इसे उलटते पलटते हुए बिल्कुल गोल्डन होने तक हमें इसे फ्राई करना है। इसे अच्छी तरह से गोल्डन होने दीजिएगा, ये क्रिस्पी हो जाएगा जब, तब हमें इसे निकालना है। तो देखिए, बिल्कुल अच्छे से ये गोल्डन हो चुका है। अब मैं एक प्लेट के ऊपर में डाल ली हूँ एक छन्नी और इसके ऊपर मैं सारे क्यूब्स को निकाल करके रख दूँगी ताकि इसके अंदर जो भी ऑयल होगी वो सारा निकल जाएगा। तो चलिए, अब हमें यहाँ पे ले लेना है एक पैन, उसमें हमें डाल लेना है चीनी। तो मैं 1/2 कप चीनी और यहाँ पे 1 कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो हमें बना लेनी है चाशनी। तो हम अब यहाँ पे चाशनी बना रहे हैं। फ्लेम को यहाँ पे हाई कर दीजिएगा, हाई करके बनाइएगा, फटाफट से चाशनी बन करके तैयार हो जाएगी। तो हमें बस हल्की सी चिपचिपी चाशनी बनानी है, या एक तार या दो तार की चाशनी हमें नहीं बनानी। तो देखिए, चाशनी जब गाढ़ा हो जाए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि चाशनी को हमें गाढ़ा करना है। बिल्कुल इस तरह से उंगलियों में डालिए और ये चिपकने लगे तो गैस को अब यहाँ पे ऑफ कर देना है। चाशनी हमारी बन करके तैयार हो चुकी है। तो अब मैंने यहाँ पे ले लिया एक प्लेट, उसके ऊपर में मैं फिर से एक छन्नी डाल लूँगी। इस तरह से कोई भी स्ट्रेनर डाल लीजिए। और चाशनी भी बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अब मैं इसमें डिप कर दूँगी। जितने भी क्यूब्स को हमने फ्राई किए हैं ब्रेड के, उन सभी को चाशनी में डालना है और दोनों साइड से पलटते हुए डालिए और निकालिए। बस इतना ही हमें इसमें डालना है। चाशनी में डाल करके हमें छोड़ना नहीं है क्यूब्स को, नहीं तो ये सॉफ्ट पड़ जाएंगे। और इस तरह से इस छन्नी के ऊपर में आप डाल दीजिए ताकि इसके अंदर थोड़ी बहुत जितनी भी चाशनी होगी वो सारा निकल जाएगा प्लेट में। तो यह तरीका को ज़रूर अपनाइएगा फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीका है ये मिठाई बनाने का। इसे आप ब्रेड खीर मावा टोस्ट भी कह सकते हैं या Bread malai toast भी कह सकते हैं। बहुत ही टेस्टी। आप इसे क्या कहना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप दिखाती हूँ। मैं यहाँ पे 2 कप दूध डालूंगी और एक पैन में, तो मैंने अभी पैन को गैस पे नहीं रखा है। 2 चम्मच मैं यहाँ पे Milk powder डालकर इसे फटाफट से मिक्स कर लूँगी। जब ये विदाउट लम्स अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है उसके बाद हमें इसे गैस पे रख देना है। तो चलिए मैं इसे गैस पे रख देती हूँ और फ्लेम को यहाँ पे मैंने हाई कर दिया है। हाई फ्लेम पे हमें बहुत ही अच्छी तरह से इसे गाढ़ा कर लेना है। मिक्स करते रहिएगा, छोड़िएगा मत, झटपट बन जाएगी। तो चलिए अब मैं यहाँ पे डाल लूँगी चाशनी। जो चाशनी अभी हमने यूज़ किया उसमें से थोड़ी सी बच गई तो मैंने यहाँ पे डाल लिया है। अगर आपकी चाशनी नहीं बच रही है तो आप इसमें 1 चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग डालिए। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी देसी घी। तो मैं यहाँ पे 2 चम्मच देसी घी डालूँगी, इससे शाइनिंग आ जाएगी और बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो चलिए इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है। बिल्कुल इस तरह से मिक्स करके बनाइएगा। देखिए दूध भी बिल्कुल अच्छी तरह से गाढ़ा हो चुका है। दूध को हमें गाढ़ा कर लेना है। मैं गैस को ऑफ करके इसे ठंडा होने रख देती हूँ। तो चलिए देख लेते हैं। वाह, देखिए कितनी अच्छी से ये ठंडे हो चुके हैं और बहुत ही टेस्टी और सुंदर लग रहे हैं देखने में। तो अब हमें ब्रेड के क्यूब्स को उठा लेना है। उस पर हमें इस तरह से डालना है स्पून की सहायता से। एक स्पून उठाइए, एक स्पून से लेकर के और इस तरह से स्प्रेड कर दीजिए ब्रेड के क्यूब्स के ऊपर और दूसरी क्यूब्स लीजिए और इसे कवर कर दीजिए। ये देखिए इसी तरह से मैं दूसरा भी एक बार करके आपको दिखा दे रही हूँ। फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी ये खीर मावा टोस्ट बन करके तैयार हो जाती है। इसे आप malai toast कहिए, Bread malai toast कहिए या आप इसे क्या कहना चाहते हैं कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। फ्रेंड्स देखिए इस तरह से हमें इसे कवर कर देना है। दूसरी जो क्यूब्स है ना उससे मैं इस तरह से कवर करके और इसके साइड में जितनी भी एक्स्ट्रा बच जाती है उसे निकाल देंगे। ये देखिए सुपर क्रिस्पी हमारी ब्रेड की मिठाई बन करके तैयार हो चुकी है। तो फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी ये रेसिपी बन जाती है कम खर्चे में और कम मेहनत के, बिना मेहनत के ही और बिना झंझट के ही ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। जब भी आपको मीठा खाने का मन हो या फिर होली पे भी आप इसे बना सकते हैं या किसी भी फेस्टिवल पे आप बनाइए। चलिए मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट video में।